Mitra ki salahai पार्ट टू। एक दिन विद्याधरी ने अपने पति को बुलाकर पूछा, प्रभु, मुझे लगता है मेरे रूठने पर आपके मन में मुझे मनवाने की इच्छा थी ज़रूर, फिर भी आप मौन रहे। मैंने मूल्यवान रत्नों का हार मांगा, वचन देने के बाद भी आपने साधारण रत्नों का हार बनवा दिया। मेरे अस्वस्थ होने पर भी आप व्यथित हो अवश्य हुए, पर प्रत्यक्ष रूप में कुछ कर न पाए। इन सबका कारण क्या है भला? मुझे लगता है किसी और के उकसाने से आपने मेरे प्रति यूं व्यवहार किया। क्या यह सब सच है जो मैं कह रही हूँ? ये बात सुनते ही सूर्यकांत को ताजुब हुआ। उसने पूछा, हाँ सच है, लेकिन तुमने ये सब कैसे जान लिया? क्यों, यह बात तो बड़ी आसान है। मैं आपकी मनोप्रवृत्ति को खूब जानती हूँ। मैंने जान लिया है कि आप किसी और की सलाह से काम कर रहे हैं। विद्याधरी ने समाधान दिया। अपनी पत्नी की बुद्धिमत्ता देखकर सूर्यकांत प्रसन्न होता हुआ बोला, मैंने जो कुछ किया यह मेरे घनिष्ठ मित्र सुमंत के उपदेशों के कारण किया। निजी मामलों में वही मेरा सलाहकार है। मेरा विश्वास है कि मेरी भलाई के लिए ही वह मुझे उचित सलाहें देता है। विद्याधरी ने समझाया, प्रभु, किसी व्यक्ति पर विश्वास करने से पहले भली भांति यह आजमाना चाहिए कि वह व्यक्ति किसी समस्या का हल सही ढंग से करने में सचमुच कुशल है या नहीं, वरना हमारे सामने नई समस्याएं उठ खड़ी हो सकती है। तुम जो कुछ कहना चाहते हो ज़रा साफ साफ कह दो ना, सूर्यकांत ने हल्के गुस्से में कहा। तब स्वामी, एक काम कीजिए, सुमंत जब आइंदा आपसे मिलने आएंगे तब उनसे ये सवाल पूछिएगा। विद्याधरी ने यह कहते हुए एक प्रश्नावली सूर्यकांत के सामने प्रस्तुत की। उसी दिन शाम को जब सूर्यकांत उद्यान में खुली हवा का सेवन कर रहा था, तब सुमंत वहां आ पहुंचा। सूर्यकांत ने उससे पूछा, मित्र सुमंत, मैं जानना चाहता हूँ कि तुम्हारे जो दो पुत्र हैं उनके चरित्र कैसे हैं। सुमंत ने जवाब दिया, बड़ा लड़का नटखट है, वह किसी की बात नहीं मानता। दूसरा बड़ा तेज है, आज्ञाकारी भी। मान लो दोनों तुम्हारी बात नहीं मानी, तब भला तुम क्या करोगे? सूर्यकांत ने पूछा। यह भी कोई सवाल है? पीटने पर लड़का सही रास्ते पर आ ही जाएगा। दूसरे को जरा समझा बुझाकर पुचका कर तो वह अच्छा ही है। सुमंत ने अपना विचार समझाया। सूर्यकांत थोड़ा रुक गया, फिर बोला, दोस्त, तुम मुझे जो सलाह देते हो मेरी पत्नी को उनका पता चल गया है। तुम अपने बच्चों के मामलों में ढंग से विचार करके होशियारी बरतत होते हो ज़रूर, वही होशियारी और दूरदर्शिता औरों के मामलों में भी बरतनी चाहिए। ऐसी मेरी पत्नी की तुम्हें सलाह है।
यह सुनकर सुमंत को बड़ा आश्चर्य हुआ। विनय के साथ उसने कहा, सच है महाराज, आप मेरी तरफ से महारानी जी को मेरी क्षमा याचना विदित कीजिए और कृपया भविष्य में मुझसे सलाह न मांगिए। महारानी स्वयं बड़ी मेधावी है, उनकी सलाह के अनुसार काम करना आपका धर्म है। फिर सुमंत वहाँ से चला गया। सूर्यकांत ने विद्याधरी को सारा वृत्ता कथन किया और फिर अपनी जिज्ञासा प्रकट की। मेरी समझ में नहीं आता कि सुमंत ने तुमसे क्षमा क्यों मांगी और तुम्हारी सलाह के अनुसार चलने का सुझाव क्यों दिया। विद्याधरी ने मुस्कुराकर कहा, प्रभु, सुमंत की पत्नी बड़ी हठीली है और वह पति की बात बिल्कुल नहीं मानती। उसको राही रास्ते पर लाने के विचार से वह भले ही रूठे, सुमंत पत्नी को मनाने की कोशिश नहीं करता। अगर वह गहने मांगे तो नहीं बनवाता। पत्नी अस्वस्थ हो तो वह विश्वास नहीं करता, उसके प्रति प्रेम प्रदर्शित नहीं करता। उसको डर है कि ऐसा करने पर शायद वह और भी हठीली बन जाए। सुमंत सोचता है कि और औरतें भी उसकी पत्नी के समान हैं। इसी विचार से उसने आपके ये सलाहें दी। मेरी तरफ से जो प्रश्न आपने उससे पूछे उनसे वह अपनी गलती समझ गया और उसने मुझसे क्षमा मांगी। यही प्रश्न मैं उससे पूछ सकती थी, पर इनसे वह दुखी हो जाता, इसलिए आपके माध्यम से मैंने यह प्रश्न पूछवाए। अतः उसने मुझे विनयशील बताया। सूर्यकांत ने हंसते हुए कहा, प्रिय, तुम बड़ी समझदार हो। दोनों एक दूसरे से बहुत प्रसन्न हुए।